नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज का वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ही खास होने वाला अगर आप Jamshedpur इसके आसपास से हैं, क्योंकि जैसा कि आप देख रहे हैं ठीक मेरे पीछे खड़ा है हीरो ज़ूम रेड कलर में, जो देखने में आपको काफ़ी स्पोर्टी सा नजर आ रहा है। और ये हमारे Jamshedpur यूनियन बाइक्स हीरो में आ चुका है। शोरूम का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। और आज के वीडियो में दोस्तों आप इस स्कूटर के सभी फीचर्स के बारे में जानोगे, इसके On Road Price के बारे में जानोगे हमारे Jamshedpur का, और इसमें क्या कलर ऑप्शन मिलता है इसकी भी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो आइए यहाँ से वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप हीरो ज़ूम के ऊपर एक नज़र डाल लीजिए और इसके बाद हम इस स्कूटर के सभी फीचर्स के बारे में जानते हैं।
Coming for the throne. Coming for the throne.
तो आप सभी ने भी हीरो ज़ूम के ऊपर एक नज़र डाल लिया है और जैसा कि आप सभी ने देखा कि ये स्कूटर देखने में काफ़ी स्पोर्टी और इस स्कूटर को आपके लिए एरोडायनेमिक लुक में बनाया गया है, जो देखने में वाकई में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इसके फीचर्स के बारे में जानने से पहले आपको बता दूं कि हीरो ज़ूम आपको तीन वेरिएंट में मिलता है, ज़ूम एल एक्स, ज़ूम वी एक्स और ज़ूम जेड एक्स। और आपके स्क्रीन पे आप जो कलर देख रहे हैं इसका स्पोर्ट्स रेड कलर और इसका वेरिएंट है जेड एक्स मॉडल जो हमारे सामने खड़ा है। तो आइए इस स्कूटर के सभी फीचर्स के बारे में जानते हैं। और अब हम दोस्तों हीरो ज़ूम के सभी फीचर्स के बारे में जानते हैं और शुरुआत करते हैं इस स्कूटर के फ्रंट लुक से। तो जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, इसके हेडलैम्प वाइजर पे आपको स्मोक ग्रे कलर का मीटर वाइजर नज़र आएगा और पैनल पे ग्लॉसी रेड पेंट के साथ मैट ब्लैक फिनिश को यूज़ किया गया, जो देखने में काफ़ी बेहतर लग रहा है। और इसके टर्न सिग्नल में आपको नॉर्मल बल्ब मिलता है। और स्कूटर के फ्रंट पैनल पे ध्यान दें, यहाँ पर आपको फ्रंट से देखने में डुअल टोन कलर नज़र आएगा, ब्लैक एंड रेड कलर। और वहीं अगर आप इसे थोड़ा सा साइड से देखें तो यहाँ पर आपको साइड से देखने में रेड एंड ग्रे कलर नज़र आएगा इसके साइड प्रोफाइल से। और इसके हेडलैम्प की बात करें तो जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, इस स्कूटर में आपको हीरो का अपना एच के शेप में एलईडी डीआरएल और इसके हेडलैम्प में आपको प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प मिलता है। और इसके साइड पे ध्यान दें तो साइड में आपको इस स्कूटर में फर्स्ट इन सेगमेंट जो स्कूटर में पहली बार दिया जा रहा है कॉर्नर बेंडिंग लाइट आपको मिल जाता है। ये किस तरह काम करता है मैं आपको दिखाता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, अभी आप मान लीजिए कि मैं इस स्कूटर को राइट कर रहा हूँ और स्कूटर को मैं लेफ्ट की तरफ टर्न कर रहा हूँ, तो आप देख रहे हैं कि कॉर्नर बेंडिंग लाइट अपने आप ही जल जाता है और मैं जैसे ही स्कूटर को सीधा करूंगा ये अपने आप ही बंद हो जाएगा। तो इसे मुझे किसी भी स्विच से ऑपरेट नहीं करना पड़ता है। एक बार फिर से आपको दिखा रहा हूँ, जैसे मैंने टर्निंग लिया ये लाइट जल गया और ये सीधा करने से बंद हो गया। तो ये इस स्कूटर में फर्स्ट इन सेगमेंट है जो आपको पहली बार हीरो ज़ूम में मिल रहा है। और कॉर्नर बेंडिंग लाइट दोस्तों आपको लेफ्ट और राइट दोनों साइड में मिल जाता है। और स्कूटर के फ्रंट सस्पेंशन में आपको टेलीस्कोपिक फोर्क के ऊपर डुअल टोन कलर में इस स्कूटर का काफ़ी स्पोर्टी सा दिखने वाला फ्रंट मडगार्ड नजर आएगा, जिसके ऊपर जूम स्टिकर में लिखा गया है। इसके फ्रंट व्हील में आपको 12 इंच का काफ़ी स्पोर्टी सा दिखने वाला डायमंड कट अलॉय व्हील मिलता है, जिसमें आपको 90 बाई 90 सेक्शन का ट्यूबलेस टायर और इसके फ्रंट ब्रेक में आपको 190 mm का डिस्क ब्रेक मिलता है।
और अब हम जान लेते हैं इस स्कूटर के कंसोल और हैंडल बार में लगे स्विचेस के बारे में। तो जैसा कि आप देख रहे हैं हीरो ज़ूम में आपको फुली डिजिटल कंसोल मिल जाता है और साथ ही इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिलता है, जिसके साथ इस स्कूटर में आप call alert, miss call alert, SMS alert देख पाएंगे। और डिस्प्ले में जैसा कि आप देख रहे हैं लेफ्ट साइड में आपको फ्यूल गेज के साथ ऑडोमीटर और मोड बटन को प्रेस करके आप यहीं पर ट्रिप वन और एवरेज किलोमीटर पर लीटर भी इसमें देख सकते हैं। और इसके ऊपर में टाइम और राइट साइड में आप किलोमीटर पर आवर देख पाते हैं। और राइट साइड के डिस्प्ले में ऊपर की तरफ में आप call alert, miss call alert, SMS alert वगैरह देख पाते हैं। साथ ही सर्विस रिमाइंडर भी आप इसमें देख पाएंगे। और ऊपर की तरफ में जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर side stand indicator, low fuel indicator, high beam indicator, turn signal indicator और माल फंक्शन इंडिकेटर के साथ आप आई थ्री एस इंडिकेटर भी देख पाएंगे। और राइट साइड के हैंडल बार में आपको I three S on off switch और सेल्फ मिलता है। और लेफ्ट साइड के हैंडल बार में आपको integrated high beam low beam pass switch के साथ टर्न सिग्नल इंडिकेटर और हॉर्न मिलता है। और इसके फ्रंट इनर बॉडी पैनल पे ध्यान दें तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको ब्लैक एंड ग्रे कलर का इसका बॉडी पैनल नजर आएगा। इसी के साथ इस स्कूटर के फ्रंट में आपको दोनों साइड में काफ़ी बड़ा सा पॉकेट दिया गया है। और इस पॉकेट के सेंटर में अगर आप नीचे से ध्यान दें तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आपको यूएसबी चार्जिंग सॉकेट दिया गया है, जिससे आप अपने फ़ोन को चार्ज कर पाएंगे। और जैसा कि आप सभी देख रहे हैं इस स्कूटर में आपको डुअल टेक्सचर्ड काफ़ी प्रीमियम सा दिखने वाला सीट मिलता है और ये देखने में आपको काफ़ी स्लिक नज़र आ रहा होगा। मगर जब मैं इस स्कूटर को राइड करके आ रहा था तो मैंने देखा कि इसमें जो फॉर्म दिया गया है ये काफ़ी सॉफ्ट है, तो मुझे राइड करते समय इस स्कूटर का सीट काफ़ी कंफर्टेबल लगा। साथ ही आप सभी को बता दूं कि इस स्कूटर का सीट हाइट 770 mm रखा गया है, तो अगर आपका हाइट 5 फीट है तब भी आप इस स्कूटर को बहुत ही आराम से राइड कर पाएंगे। और अगर आपका हाइट 6 फीट है और आप इस स्कूटर को लेना चाहते हैं तो आप भी इस स्कूटर को काफ़ी आराम से राइड कर पाएंगे, क्योंकि इस स्कूटर में आपको काफ़ी अच्छा लेग स्पेस मिलता है, जिस वजह से आपको इस स्कूटर को राइड करते वक्त किसी भी तरह की कोई परेशानी महसूस नहीं होगी। और सीट को ओपन करने के लिए जैसा कि आप दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पर की लगाने की जगह दी गई है, यहाँ से आप इस सीट को ओपन कर पाएंगे। और सीट के नीचे आपको 19.2 लीटर कैपेसिटी का बूट स्पेस मिल जाता है और इसमें आपको बूट लैंप भी दिया गया है, एलईडी बूट लैंप, और 5.2 लीटर कैपेसिटी का फ्यूल टैंक भी मिलता है। और अब मैं इस सीट को बंद कर देता हूं। और जैसा कि आप देख रहे हैं इस स्कूटर में आपको पिलियन राइडर के लिए कोई भी ग्रैब बार नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि इस स्कूटर में आपको एक्सट्रीम 160R की तरह इंटीग्रेटेड ग्रैब बार मिलता है। और इसके टेल लैम्प में आपको एच के शेप में एलईडी टेल लैम्प और इसके टर्न सिग्नल लैम्प में आपको नॉर्मल बल्ब मिलता है, मगर इसे काफ़ी फ्लेक्सिबल बनाया गया है जो आसानी से टूटेगा नहीं। और अब हम इस स्कूटर के रियर सस्पेंशन की बात करते हैं तो जैसा कि आप देख रहे हैं इस स्कूटर में आपको spring loaded hydraulic type suspension मिलता है, जिसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। और इसके व्हील की बात करें तो अब आपको बता दूं कि ये हीरो का पहला स्कूटर है जिसमें आपको रियर में 12 इंच का डायमंड कट अलॉय व्हील मिल रहा है, जिसमें आपको 100 बाई 80 सेक्शन का ट्यूबलेस टायर दिया गया है। और इसके रियर ब्रेक में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिलता है।
अब हम दोस्तों हीरो ज़ूम के सबसे खास चीज़ इस स्कूटर के इंजन के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि इस स्कूटर में जो इंजन दिया गया है वो प्लेजर प्लस वाला सेम इंजन है, जिसमें आपको 110.9 सीसी का four stroke single cylinder air cooled engine मिलता है, जिसमें आपको मैक्सिमम पावर 8.05 bhp का पावर और मैक्सिमम टॉर्क 8.7 Nm का मिलता है, जिससे इस स्कूटर में आपको 0 से 60 सिर्फ 9.35 सेकंड में ये पकड़ लेता है। और आते वक्त मैंने इसे हाई स्पीड में भी राइड किया था और मैंने देखा कि मुझे इस स्कूटर में वाकई में काफ़ी अच्छा पिकअप मिल रहा था। और स्कूटर के फ्यूल सप्लाई सिस्टम में आपको प्रोग्राम फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम और स्टार्टिंग में आपको किक स्टार्ट और सेल्फ स्टार्ट दोनों ही मिलता है। और अब मैं आपको इस स्कूटर में मिलने वाले इसके कलर ऑप्शन के बारे में बता देता हूँ। आपके स्क्रीन पे आप जो कलर देख रहे हैं ये है इसका स्पोर्ट्स रेड कलर। इसी के साथ इसमें आपको दूसरा कलर मिलता है ब्लू, तीसरा कलर है ब्लैक, चौथा कलर है इसमें मैट ऑरेंज कलर आपको एक मिल जाता है और पांचवा कलर है पर्ल सिल्वर वाइट कलर। तो ये पांच कलर दोस्तों आपको मिल जाता है इस स्कूटर में। और आपके सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए आपको इस स्कूटर में side stand engine cut off switch मिल जाता है, जिसे अभी इंस्टॉल नहीं किया गया क्योंकि आज मैं इस स्कूटर को जल्दी में शोरूम से लेके आ गया था। और काफ़ी स्पोर्टी सा दिखने वाला एग्जॉस्ट मिलता है, जिसके ऊपर प्लास्टिक मटेरियल का मफलर कवर भी लगा है। और हमारे Jamshedpur में हीरो ज़ूम का ऑन रोड प्राइस है 96,960। तो अगर आप इस स्कूटर को परचेज़ करना चाहते हैं या इसका टेस्ट राइड लेना चाहते हैं तो आप यूनियन बाइक्स हीरो में आ सकते हैं। शोरूम का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर आपकी स्क्रीन पर नजर आ रहा है। और आपको एक चीज़ जरूर बोलना चाहूँगा कि अगर आप अपने लिए और अपने फैमिली के लिए कोई भी हंड्रेड हंड्रेड टेन सीसी स्कूटर लेने की सोच रहे थे तो आप इस स्कूटर का एक बार टेस्ट राइड जरूर लीजिएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं ये देखने में काफ़ी स्पोर्टी और इसे आपके लिए एरोडायनेमिक लुक में बनाया गया है। और स्कूटर में आपको प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प के साथ एलईडी टेल लैम्प और फुली डिजिटल कंसोल के साथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिल जाता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो 110 सीसी में अभी ये जिस प्राइस रेंज में आपको ये मिल रहा है ये काफ़ी अच्छा पैकेज है आपके लिए 110 सीसी स्कूटर में। तो मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ, आप इसका टेस्ट राइड लेना चाहते हैं तो यूनियन बाइक्स में आएँ और मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। शेयर दोस्तों जरूर कीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल में कर दीजिएगा ताकि मेरे सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। और इस स्कूटर का काफ़ी सारे लोगों का मन में होगा कि आप इसका माइलेज टेस्ट कब कर रहे हैं, तो आपको बता दूं बहुत ही जल्द आप मेरे चैनल में इस स्कूटर का माइलेज टेस्ट देख पाओगे, क्योंकि ये स्कूटर अभी सिंगल शोरूम में आया है। इसका टेस्टेड स्कूटर हमारे Jamshedpur में अभी नहीं आया। फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि मुझे यही स्कूटर माइलेज टेस्ट के लिए मिल जाए। तो एक बार लास्ट में फिर से बोल रहा हूँ दोस्तों, वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें।